तो स्वागत है सबका मेरे YouTube channel Sachin education hub पर। तो जैसे कि दोस्तों मैंने आपको पहले पार्ट में कवर कराए थे Business ethics, मीनिंग्स, Principles, वैसे ही अब सेकंड पार्ट में मैं आपको दो ही ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं इसके अंदर रह गए हैं जो वो आपको कराऊंगा कवर। That is importance क्या है और कौन-कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं इसकी इंपॉर्टेंस को, इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। और दोस्तों अगर आपको पहली वीडियो चाहिए Part 1 की तो आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब आपको कोई मुश्किल नहीं है, करते हैं स्टार्ट। लेकिन उससे पहले आपको पता है अगर आपने कोई और भी नोट्स लेने हैं किसी भी कॉमर्स सब्जेक्ट से रिलेटेड तो आप मेरे telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब दोस्तों स्टार्टिंग करते हैं। सबसे पहले आज की वीडियो में इंपॉर्टेंस क्या है Business ethics की। तो Business ethics क्या होते हैं सबसे पहले वो तो आपको फर्स्ट पार्ट में मिल जाएगा। अब इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, कंज्यूमर सेटिस्फेक्शन। तो अगर आप Business ethics फॉलो करते हो तो consumer is the king of the market. तो ऑटोमेटिकली वो वही चीज़ देखेगा कि कौन सा बिजनेस अच्छा है। तो अगर आपका अच्छा बिजनेस हुआ, वेल रेपुटेटेड हुआ, Business ethics हुए, रीजनेबल हुए, तो वो सेटिस्फाई हो जाएगा, आपके बिजनेस का काम बन जाएगा। तो पहला हो गया। अब दूसरा आता है गुड रेपुटेशन, यानी अगर आप अपने कंज्यूमर को अच्छे से सेटिस्फाई कर रहे हो, वेल रेपुटेटेड ethics बना रहे हो, तो एज अ रिजल्ट क्या होगा, म्यूचुअल ट्रस्ट बनकर रह जाएगा आपका बिजनेस के साथ, यानी आपका म्यूचुअल ट्रस्ट बड़े अच्छे से बनेगा, कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाएगा कंज्यूमर का, जिससे आपका long term survive plus good reputation अच्छे से बनी रहेगी बिजनेस की। तो आपके लिए ये बेनिफिट है, यानी Business ethics की मदद से आप अपने बिजनेस को एक वेल रेपुटेटेड बिजनेस बना सकते हो। हो गया ये। तीसरा आता है लॉन्ग टर्म। अच्छा जी, अभी मैंने बात की थी पहले गुड रेपुटेटेड। अगर आपका बिजनेस रेपुटेशन में हुआ, गुड रेपुटेशन हुई, इसके अलावा कंज्यूमर सेटिस्फेक्शन हुई, तो ऑटोमेटिकली कहीं ना कहीं आप अपने गोल्स को आसानी से अचीव कर सकते हो। और अगर आपने गोल्स अचीव के लिए प्रॉफिट हो गया, ऑटोमेटिकली आपके बिजनेस में लॉन्ग टर्म सर्वाइवल हो गई। अब उसके बाद हम बात करते हैं फोर्थ हमारी जो इंपॉर्टेंस है वो है इंक्रीज एम्प्लॉयज़ रोल। अच्छा, अब अगर आप बिजनेस में काम कर रहे हो, अपने एम्प्लॉयज़ को खुश रखना भी बहुत ज़रूरी है। और अगर आप चाहते हो कि उनका पार्टिसिपेशन ज़्यादा से ज़्यादा हो आपके बिजनेस के अंदर, तो आप अपने बिजनेस में वेल रेपुटेटेड क्या बनाओ, ethics बनाओ। उससे क्या होगा, उनको कुछ सेटिस्फेक्शन मिलेगी, और अगर उनको सेटिस्फेक्शन मिलेगी वो बेस्ट अपना देंगे हर चीज़ को करने में, जिससे आपको हेल्प हो जाएगी, यानी बिजनेस को हेल्प हो जाएगी गोल्स को अचीव करने में। तो मेरे ख्याल से ये आपको चारों के चारों समझ आ गए। अब फिफ्थ है कि बेटर सर्विस टू सोसाइटी।
अब ये भी बहुत ज़रूरी है। If ethics are good in companies, then companies will contribute surely best in society to achieve the success and satisfaction to customer. Best service in society will be reputed of the business also, and also as a result survival for the long period take place. मतलब यही है कि अगर आप ऑटोमेटिकली बेस्ट ethics अपने बिजनेस में रखते हो तो सोसाइटी को सर्विस देने में वो मदद करेंगे, जिससे आपका सर्वाइवल अच्छे समय के लिए हो जाएगा, यानी लंबे समय तक आपको प्रॉफिट होगा और आपका बिजनेस आगे बढ़ता रहेगा। सेटिस्फेक्शन से ही बेस्ड सारे इंपॉर्टेंस हो गए। अब उसके बाद एक और आता है, छोटा सा पॉइंट है, स्मूथ फंक्शनिंग। अगर आप अपने बिजनेस में वेल रेपुटेटेड ethics रख रहे हो तो उसकी ज़रूरत कहाँ पड़ेगी, यानी आपकी ethics की ज़रूरत आपको कहाँ पड़ने वाली है, जहाँ पे क्लाइंट, शेयर होल्डर, डीलर्स अच्छे से आपके बिजनेस में कंट्रीब्यूट करें, उस केस में आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो स्मूथ फंक्शनिंग के लिए आपको ये सारी चीज़ें चाहिए, और अगर आपको स्मूथ फंक्शनिंग चाहिए तो आपके लिए Business ethics सक्सेसफुल है। तो Business ethics की मदद से क्या हुआ, आपके बिजनेस में स्मूथ फंक्शनिंग से काम होने लगा। अब उसके बाद हम बात कर रहे हैं दोस्तों फैक्टर्स की। तो फैक्टर्स में नंबर वन है आपके पास लॉन्ग टर्म ग्रोथ, यानी कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो बिजनेस में आपकी इफेक्टिंग करके यानी आपको Business ethics लेकर आने में मजबूर करती हैं। तो पहले नंबर पे आपकी ग्रोथ है। अभी हमने पीछे पढ़ा लॉन्ग टर्म सुटेबिलिटी इसकी इंपॉर्टेंस है, तो वहीं से वहाँ से ही रिलेटेड यहाँ पे पहला पॉइंट आ गया कि अगर आप अपने बिजनेस में सर्वाइवल लॉन्ग टर्म के लिए चाहते हो तो कस्टमर को सेटिस्फाई करो, और अगर आपने कस्टमर को सेटिस्फाई कर दिया तो आपको प्रॉफिट हो जाएगा, जिसकी मदद से आप अपने बिजनेस को लंबे समय तक लेकर जा सकते हो। तो पहला हो गया। दूसरा है आपके सामने कॉस्ट एंड रिस्क रिडक्शन, यानी अगर आप अपने कस्टमर को सेटिस्फाई कर रहे हो, अपने बिजनेस की रेपुटेशन को आगे बढ़ा रहे हो, उससे क्या होगा, हर एक एम्प्लॉय अच्छे से कंट्रीब्यूट करेगा, और अगर हर एक एम्प्लॉय अच्छे से कंट्रीब्यूट करेगा तो आपके बिजनेस में क्या हो जाएगा, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज। अगर ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज हो गई तो आपकी ऑटोमेटिकली जो, जो कॉस्ट है वो कम हो जाएगी, और उससे कॉस्ट से क्या होगा, रिस्क कम हो जाएगा। हो गया, क्लियर होगा ये भी पॉइंट। आगे आता है लीडरशिप। अच्छा, अगर आप लीडरशिप चाहते हो अपने बिजनेस के अंदर कि हर कोई एक दूसरे का लीडर, मतलब जो मेन लीडर है वो अच्छे से काम करे, या हर एक लीडर के लिए भी क्या ethics होने चाहिए, उससे पहले बिजनेस के ethics बहुत ज़रूरी हैं। तो लीडरशिप को ethics बताने से पहले बिजनेस के ethics होना ज़रूरी है। इसलिए लीडरशिप क्या कर रहा है, कहीं ना कहीं बिजनेस को मजबूर कर रहा है कि आप अपने ethics बनाओ। तो लीडरशिप की फैसिलिटी रखने के लिए आपको ethics तैयार करने पड़ेंगे, ये भी बहुत ज़रूरी है। आगे आ गया आपका विजिलेंस। विजिलेंस मतलब ऊपर से आपने देखना है, सुपरविज़न करनी है कि क्या सारा काम अच्छे से हो रहा है। तो अगर आप सुपरविज़न चाहते हो, अच्छे से काम करना चाहते हो, तो आपको ये चीज़ क्या करनी पड़ेगी, रूल्स एंड रेगुलेशंस यानी ethics अपने तैयार करने पड़ेंगे, Principles आपको बनाने पड़ेंगे, मॉरल वैल्यूज़ देनी पड़ेंगी। उससे क्या होगा, जो सुपरविज़न है वो भी अच्छे से देख पाओगे आप, तो ऑटोमेटिकली एम्प्लॉयज़ भी अपने अंडर आके ही सारा काम करेंगे।
तो विजिलेंस प्रॉपर हो जाएगी विद द हेल्प ऑफ, या विजिलेंस की मदद से आपको ethics कहीं ना कहीं रखने पड़ेंगे, ये ज़रूरी चीज़ यहाँ पे कही गई है। अब दोस्तों उसके बाद आता है मॉरल वैल्यूज़। अगर आप अपने एम्प्लॉयज़ को मॉरल वैल्यूज़ बताना चाहते हो कि क्या होती हैं, तो आपको कहीं ना कहीं यानी अपने एम्प्लॉयज़ को मॉरल वैल्यूज़ के बारे में बार-बार बताते रहना, या उनकी मॉरल वैल्यूज़ जो ज़रूरी हैं उनको देखने के लिए या उनको बताने के लिए या उनको जानकारी देने के लिए, ये सारी चीज़ें आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं। मतलब कहीं ना कहीं जो दूसरों की मॉरल वैल्यूज़ हैं उनको देखकर बिज़नेस में मॉरल वैल्यूज़ को देखना या यूज़ करना या बनाना, ये भी कहीं ना कहीं इफ़ेक्टेड होता है। तो थ्योरी आपके सामने है, पढ़ लेना, हो जाएगा आपका ये भी। उसके बाद इसके बाद आता है कि फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन। अगर आप अपने बिजनेस में चाहते हो कि आपका बिजनेस फॉर्मल तरीके से चले, अच्छे तरीके से चले, यानी फॉर्मल वे सब कुछ हो जाए, फॉर्मल मतलब एक तरीके से बिल्कुल सिस्टमेटिक वे में सारा काम चले, तो वो कब होगा? जब आपके बिजनेस में अच्छे से ethics होंगे, मॉरल ethics होंगे। तो ऑटोमेटिकली अगर वो चीज़ ज़रूरी है तो कहीं ना कहीं आपका बिजनेस सर्वाइव कर जाएगा। और सीधी सी बात यहाँ पे क्या लेना देना है कि फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन अगर होगा तभी बिजनेस में, मतलब फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन कहीं ना कहीं आपके ethics को मजबूर करता है कि आप अपने बिजनेस में ethics लेकर आओ, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हमारा जो लास्ट टॉपिक यानी जो लास्ट फैक्टर है वो है इन्वायरमेंट इन द कंट्री. अगर इन्वायरमेंट कंट्री में ऐसा है कि हर एक बिजनेस के अपने अपने ethics हैं, तो कहीं ना कहीं हमें भी मजबूर कर दिया जाता है कि हम अपने बिजनेस में पहले ethics लेकर आएँ फिर काम करें। तो अगर इन्वायरमेंट पूरे कंट्री का जैसा होगा वैसा ही आपको रखना पड़ेगा। अगर आपके कहीं पे भी बिजनेस में ethics नहीं है तो आपके भी नहीं मजबूर आपको करेंगे कि आप रखो। लेकिन अगर हर और आपके ethics फैले हुए हैं, यानी हर बिजनेस के ethics फैले हुए हैं, तो आपको भी ज़रूरी है कि आप अपने बिजनेस के इस तरीके से ethics तैयार करो कि वो वेल रेपुटेटेड हों और सेटिस्फेक्शन देने वाले हों। तो दोस्तों कहीं ना कहीं ethics की ज़रूरत कहाँ पड़ती है, क्यों पड़ती है, ये भी हो गया, और क्या ज़रूरत है इसकी, ये भी हो गया। तो ये दो टॉपिक्स मेन थे टेन मार्क्स के लिए, ये भी आपको करा दिए दोस्तों। आज के लिए इतना ही है वीडियो के अंदर। वीडियो अच्छी लगी है, समझ आ गई है, नोट्स आपको मिल जाएंगे telegram चैनल पे, ये आपको बता दिया गया है। नए हो चैनल पे तो subscribe कर देना। अगर वीडियो समझ आई है, अच्छी लगी है तो Like ज़रूर कर देना। तो कोई प्रॉब्लम होगी तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है, आप वहाँ पे आ सकते हो। telegram चैनल पे भी आपके लिए ओपन है, आप वहाँ पे भी डिस्कशन कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही है दोस्तों। Thank you very much, have a nice day.